सरकार देश के कोने कोने तक नहीं पहुंच पाती और इसी गैप को पूरा करने के लिए सरकार आम लोगों को NGO मतलब नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन खोलने, चलाने, बनाने के लाइसेंस परमिशन दे देती है। लेकिन बहुत सारे केसेस में यही NGO फ्रॉड करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। 2016 में जब नोटबंदी हुई थी तो इंडिया टुडे ने एक इन्वेस्टिगेशन की जिसमें इनके रिपोर्टर्स बहुत से NGO के पास पहुंचे और उनको जाके कहा कि हमारे पास बहुत सारी मात्रा में black money पड़ा है, क्या आप उसको व्हाइट करने में हेल्प करेंगे? और कुछ NGO के मालिकों ने कहा बिल्कुल पॉसिबल है, हम ये दिखा देंगे कि आपने हमें ये पैसा डोनेशन में दिया है, जब बैंक नोट बदल के हमें देंगे तो हम ये पैसा आपको वापस कर देंगे, 30 से 35% commission आपको देना पड़ेगा। और इस चक्कर में दिल्ली के बड़े बड़े NGO युवा शक्ति, अखिल भारतीय विकलांग विधवा वृद्ध सेवा समिति और बहुत से और NGO commission के लिए ये सारा फ्रॉड करने के लिए तैयार थे। और ऐसे बहुत से NGO हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग और black money को व्हाइट में कन्वर्ट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और NGO के जरिए होने वाले इन स्कैम्स का अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट ने एक फैसले में कह दिया था कि भारत के 99% NGO फ्रॉड हैं।